वेलकम दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल HistoryEkKhoj में। आज हम आपको प्राचीन काल के एक रहस्यमय PiriReis के नक्शे के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तुर्की में 1513 ईस्वी के आसपास एक नक्शा तैयार किया गया था, जिसे तैयार किया था PiriReis ने। वो ऑटोमन साम्राज्य में नौसेना के एक वरिष्ठ अधिकारी थे। यही कारण था कि नक्शे को PiriReis का नक्शा कहा जाता है। रीस एक महान सैनिक अफसर थे जिन्होंने अपने सुल्तान के लिए कई युद्ध जीते थे। वे भूमध्य सागर के हर हिस्से से बखूबी परिचित थे और उन्होंने नाविकों के लिए भी एक सुंदर पुस्तक लिखी थी। इस पुस्तक में भूमध्य सागर के हर इलाके और बंदरगाह का सुंदर विवरण है। किसी बात पर तुर्की का सुल्तान PiriReis से नाराज हो गया और उसकी गर्दन कटवा दी गई। PiriReis ने जो नक्शा तैयार किया था उसमें कुछ ऐसे स्थान भी हैं जिसका उस समय पता नहीं था। उनके तैयार किए गए नक्शे में अफ्रीका का पश्चिमी किनारा नहीं दिखता। नक्शे में अंटार्कटिका का उत्तरी किनारा भी दर्शाया गया है। अंटार्कटिका को दर्शाया जाना काफ़ी रहस्यात्मक है क्योंकि अंटार्कटिका की खोज 1818 में हुई थी। क्योंकि मोडलैंड का बर्फ रहित स्थान देखना भी आश्चर्यजनक है क्योंकि आज से 6000 साल पहले यानी 4000 ईस्वी पूर्व में यह जगह बर्फ से ढकी नहीं थी। यहाँ पहले कभी न तो किसी तरह की भूमि सर्वेक्षण हुआ था और न ही कोई नक्शा बनाया गया था। PiriReis ने इस नक्शे को तैयार करने के बाद यह साफ-साफ लिखा है कि नक्शे को तैयार करने में उन्होंने उन नक्शों का सहारा लिया जो पहले से मौजूद थे। रीस के अनुसार उन्होंने इस जगह का कोई सर्वेक्षण नहीं किया, न ही नक्शे में किसी नए स्थान को दिखाया। PiriReis ने कोलंबस व अन्य नाविकों के बनाए नक्शों की मदद ली थी। प्रोफेसर चार्ल्स एच हैबुड ने उन्नीस में PiriReis के इस नक्शे की गुत्थी सुलझाने की कोशिश की। हैबुड ने कहा कि PiriReis ने जिस नक्शों की मदद ली उनमें से 400 ईस्वी पूर्व के भी पहले के थे। इससे पता चलता है कि 4000 ईस्वी पूर्व से पहले भी किसी सभ्यता ने इस दुनिया का सर्वेक्षण किया होगा। हो सकता है यह सूचना एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचती रही हो। यह भी एक सत्य है कि प्राचीन काल में भी रोम, यूनान, भारत और चीन की सभ्यताएं समुद्री व्यापार करती थी और समुद्र तट पर तमाम बंदरगाह भी होते थे। सिकंदरिया के विशाल पुस्तकालय में भी तमाम नक्शे मौजूद थे। हो सकता है कि तमाम नाविक उस समय अंटार्कटिका गए हों जब वह बर्फ से न ढका रहा हो। प्रोफेसर हैबुड के कार्य की प्रशंसा आइंस्टाइन तक ने की थी। इसके बाद भी उनके इस काम का ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया, न ही इसे आगे बढ़ाया गया। अंटार्कटिका 4000 ईस्वी पूर्व से पहले बर्फ से ढकी नहीं थी क्योंकि यह इलाका काफ़ी गर्म था। PiriReis ने जो नक्शा तैयार किया वो उन्नीस सौ उनतीस में मिला था और इसे हिरन की खाल पर पेंट करके बनाया गया था। सिर्फ अंटार्कटिका ही नहीं, इस नक्शे में कई अन्य रहस्य भी हैं। नक्शे में अमेज़न नदी को पारा नदी के मुहाने से बहता दिखाया गया है और इसमें मोराजो द्वीप भी नहीं दिख रहा है। यानी PiriReis ने जो स्रोत लिया वो पंद्रह हजार साल पुराना रहा होगा।
हद तो यह थी कि नक्शा 1513 में बना पर मोराजो द्वीप की खोज 1543 में हुई थी, यानी किसी प्राचीन सभ्यता ने इस द्वीप को न सिर्फ खोजा वरन इसका पूरी तरह सटीक नक्शा भी बनाया। PiriReis में कई अन्य द्वीप भी नजर आते हैं पर आज ये नहीं दिखते, यानी उस समय के साथ ये समुद्र में समा गए। तो दोस्तों हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और इसे शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।